Hello दोस्तों, एक बेहद ही महत्वपूर्ण मैसेज आपके साथ शेयर करना चाहते हैं जो इस Podcast को सुनने से पहले आपका जानना बहुत जरूरी है। पिछले दो हफ्तों में sandeep maheshwari और vivek bindra पर हजारों वीडियोस आए हैं और हमने भी अब तक अग्रीव्ड IBCs के फेवर में एक आवाज उठाई है बिना vivek bindra पर कोई व्यक्तिगत टिप्पणी करे। हमने अब तक सिर्फ फैक्ट्स को आपके सामने रखा है और आज भी फैक्ट्स पर ही बात होगी, लेकिन विषय है कि क्या sandeep maheshwari इस इशू को बेटर हैंडल कर सकते थे। हम sandeep maheshwari के अगेंस्ट नहीं, इनफैक्ट आप पिछले कुछ वीडियोस देखें तो उनकी इस मुहिम में उनके साथ ही हैं, पर क्योंकि इसका असली मुद्दा IBCs को न्याय दिलाना है, not necessarily controversy create करना, हमने ये जानने की कोशिश की है कि क्या कुछ डिफरेंट स्टेप्स लेकर इस मुद्दे को बिना controversy के सुलझाया जा सकता था। एक न्यूट्रल और अनबायस्ड चैनल होने के नाते हम एक सिक्के के दो पहलू दिखाना जरूरी समझते हैं। हमें पूरी उम्मीद है कि आप हर बार की तरह इस एपिसोड को भी एक बैलेंस पर्सपेक्टिव से सुनेंगे और समझेंगे। फिर भी अनजाने में किसी की फीलिंग्स हर्ट हो तो उसके लिए पहले से ही क्षमा प्रार्थी हैं। Thanks for your support. Now back to the podcast. पिछले कई दिनों से sandeep maheshwari और vivek bindra की इस controversy में कोई भी अपडेट नहीं आया है। अगर हो रहा है तो सिर्फ डिस्कशन कई सारे यूट्यूब चैनल्स पे, इनफैक्ट अब तो मीडिया में भी ये केस काफी उछल रहा है, लेकिन vivek bindra की तरफ से ना ही sandeep maheshwari की तरफ से कोई भी एक ऑफिशियल स्टेटमेंट एक दूसरे के अगेंस्ट आया है। कुछ एडवोकेट्स की माने तो इसका रीजन ये है कि sandeep maheshwari के अगेंस्ट vivek bindra की टीम ने फरीदाबाद कोर्ट में एक इंजंक्शन अपील किया था जो उन्हें ग्रांट कर दिया गया है। अब आसान भाषा में इंजंक्शन का मतलब है एक दूसरे के अगेंस्ट कोई भी वीडियो, पोस्ट या किसी भी तरीके का स्टेटमेंट जारी नहीं किया जाएगा। अब पिछले दिनों जो हमने वीडियोस बनाए हैं और इस controversy को कवर किया है उसमें हमें मिक्स्ड कमेंट्स आए हैं। sandeep maheshwari के फैंस sandeep maheshwari को डिफेंड करते पाए गए, vivek bindra के फैंस vivek bindra को सपोर्ट करते पाए गए। बट अगर आप इसको फैक्चुअली देखें तो ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट है क्योंकि ऐसे कई सारे फैंस हैं जो कॉमनली दोनों को ही फॉलो करते हैं। पर आज इस controversy में हम sandeep maheshwari के सारे एक्शंस को रिव्यू करने वाले हैं। क्या इस controversy को sandeep maheshwari बेटर हैंडल कर सकते थे? क्या अगर वो vivek bindra से ऑफलाइन बात करते तो उन IBCs के लिए कुछ कर सकते थे, उनके इश्यूज को सॉल्व कर सकते थे? आइए जानते हैं और सवाल पूछते हैं sandeep maheshwari से। तो Hasan, आज मैं बहुत सारे सवाल लिख के लाया हूं एंड I am sure तुमने भी अपने नोट्स लिए हुए हैं। पहला सवाल sandeep maheshwari के लिए सीधा सीधा ये है कि जब आप अपने सेमिनार में उन बच्चों से बात कर रहे थे, एक काम आपने बड़ा अच्छा किया कि vivek bindra का नाम जहां जहां लिया गया होगा वो सब आपने एडिट आउट कर दिया, लेकिन उन बच्चों का चेहरा ब्लर क्यों नहीं किया?
हम्म। हम्म।
अब इससे क्या हुआ तुम इस बात को समझो। वो बच्चे आम जनता की नजर में तो नॉर्मल लोग थे जो sandeep maheshwari का सेमिनार अटेंड करने आए थे, लेकिन क्योंकि वो IBCs थे वो किसी ना किसी एक नेटवर्क का पार्ट जरूर थे।
हम्म।
अब bada business इतना बड़ा बिजनेस है, नो पन इंटेंडेड, उसमें इतने सारे लोग काम करते हैं।
हम्म।
उन बच्चों को कम से कम भी मैं समझता हूं तो पचास लोग तो जानते होंगे।
At the very least there would be 50 people that these people were known to. उन 50 लोगों तक ये बात पहुंच गई कि ये vivek bindra के बारे में है पूरी controversy, और उन 50 लोगों से और 500 लोगों तक वो बात पहुंची होगी, वहां से vivek bindra के भी पास बात पहुंची होगी।
हम्म।
तो ऑब्वियसली जब आपकी इंटेंट अगर ऐसी थी कि आप उस चीज को उजागर नहीं करना चाहते थे और इसको एक जनरल अवेयरनेस controversy के तौर पे हाईलाइट करना चाहते थे, तो you had all the chances to not show these faces.
हम्म।
उनको ब्लर कर सकते थे वो, लेकिन उन्होंने नहीं किया।
हम्म।
तो सवाल बनता है कि ऐसा आपने क्यों नहीं किया?
हम्म। नहीं, बिल्कुल अभिषेक, और उनके पास पूरी अपॉर्चुनिटी थी कि अगर वो सही में इस बात की सीक्रेसी रखना चाहते थे तो आवाज़ भी वो ब्लर करते और दूसरा काम करते, जो थंबनेल पे उन्होंने एक आइकन यूज़ किया, वो रेड टाई और वो ब्लैक कोट पहना हुआ, तो वो आइकन जो है वो लकी मैस्कॉट है bada business का।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म,
तो जो उनके जितने भी होर्डिंग्स लगते हैं, जितने उनके एडवर्टिजमेंट्स होते हैं, उसमें आप देखते हैं कि वो ब्लैक एंड वाइट और रेड टाई के साथ वो बंदा आता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ।
तो उन्होंने बिल्कुल क्लियर कर दिया, दिखा दिया कि भाई ये मैं आपके बारे में बात कर रहा हूँ।
हम्म।
अगर ऐसा होता तो भाई आप देखिए कि किसी भी टूल में आप ऑनलाइन कोई भी जेनरिक एक फ़ोटो लेकर या कोई एक जेनरिक इंसान की बस बॉडी दिखा के कोट टाई पहना हुआ, आप वो फोटो भी लगा सकते थे, लेकिन आपने उनका ही लोगो एक तरह से यूज़ किया।
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो ये मेरा सवाल है sandeep maheshwari से कि आप इसमें प्रूफ क्या करना चाहते थे?
बिल्कुल।
थंबनेल तो आपने ही अप्रूव किया होगा लास्ट में, तो जब उसमें लाल टाई है और वो कोट पहना हुआ है तो आपने तो बिल्कुल ऑब्वियस कर दिया कि आप किसको दर्शाना और दिखाना चाहते हैं।
हम्म, हम्म।
सारे ही लोग बात कर रहे हैं vivek bindra के बारे में कि उन्होंने ऐसा किया, उन्होंने वैसा किया, लेकिन इसमें देखिए आ, सवाल ज़्यादा हैं और जवाब कम हैं। जो हम आज सवाल कर रहे हैं उसका जवाब कहीं भी किसी भी वीडियो में sandeep maheshwari ने नहीं दिया।
बिल्कुल, बिल्कुल। और देखिए ऐसे कई वीडियोस हैं यूट्यूब पर भी जहां आप देखेंगे कि sandeep maheshwari के अगेंस्ट वो वीडियोस बनाए जा रहे हैं, और उनमें से कई वीडियोस ऐसे हैं जो vivek bindra के फैंस हैं और वो एक रिटेलिएशन में वो वीडियो बना रहे हैं। ये वीडियो वैसा नहीं है। इनफैक्ट आपको यहां इस तरीके का मसाला नहीं मिलने वाला। यहां पर हम फैक्ट्स पे sandeep maheshwari को क्वेश्चन करने वाले हैं। हमने पहले भी कहा है और रीआइटरेट कर दें, we are not fans of either of them. ना ही हम sandeep maheshwari के फैन हैं, ना ही हम vivek bindra के फैन हैं। हमें अगर एक चीज से मतलब है तो वो है IBCs के साथ जस्टिस होना चाहिए, स्पेशली उनके साथ जिनके साथ कुछ गलत हुआ है। vivek bindra ने भी एडमिट किया है कि कुछ गलतियां हुई हैं, और हम पहले दिन से यही क्वेश्चन कर रहे हैं कि अगर वो गलतियां हुई हैं और आपने आगे आके अब ईमेल्स भी दिए हैं जिसपे आप वो गलतियां सुधारने का दावा भी कर रहे हैं, तो वो एक क्वेश्चन बनता है उनसे भी जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म,
But again this video is just going to have very rational and logical questions for sandeep maheshwari. क्या वो इस controversy को बेटर हैंडल कर सकते थे? और इसी श्रृंखला में जब उनका एक पोस्ट आया Hasan, जब सेकंड पोस्ट उनका आया, वहां पर उन्होंने vivek bindra का साफ-साफ नाम ही ले दिया।
हम्म,
अब तक तो इनडायरेक्टली बात चल रही थी, एक्यूजेशंस चल रहे थे, इंसिनुएशंस चल रहे थे।
लेकिन इस पोस्ट में उन्होंने उनका नाम भी ले दिया और उन्होंने ये भी बताया कि मेरे घर आपने कुछ लोग भेजे हैं और लीगल एक्शन की आप धमकी दे रहे हैं, मुझे डराने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म।
तो सवाल जो है, सवाल नंबर तीन वो ये है कि क्या आपके पास कोई और लीगल रिकोर्स नहीं बाकी बचा था?
हम्म।
अगर आपके घर में ट्रेसपास करके कुछ लोग आ गए आपकी मर्जी के, आपकी नॉलेज के अगेंस्ट, तो आपको पुलिस को बुलाना चाहिए था, अथॉरिटीज को इन्फॉर्म करना चाहिए था, ना कि you know social media पर जाके और आपने सारा कुछ साफ साफ वहां पर लिख दिया। इनफैक्ट उसको प्रोपोगेट करते हुए आपने लिखा now this is public versus Vivek Bindra. तो क्या आप ये अवॉइड नहीं कर सकते थे? क्या आप अगर इसको सॉल्व बेटर तरीके से करना चाहते थे, मैं जानता हूं आपने लिखा कि vivek bindra और मैं दोस्त नहीं है, लेकिन आप इंडस्ट्री पीयर्स तो हैं, आप एक ही इंडस्ट्री में काम करते हैं, ना सिर्फ कि एक इंडस्ट्री में हैं बल्कि आप लोग सेम निश में भी हैं, दोनों ही मोटिवेशनल स्पीकर स्पेस में हैं, तो आप इंडस्ट्री पीयर्स तो हैं। ऑब्वियसली वो आपके चैनल पे भी आए थे, उस समय काफी रेस्पेक्ट एक दूसरे के लिए दिखी और टाइम एंड अगेन वो चीज हमने कई ओकेजन्स पे देखी है। तो क्या उस रिस्पेक्ट की खातिर उस चीज को अवॉइड नहीं किया जा सकता था? I think ये Hasan एक बड़ा सवाल है।
हाँ नहीं बिल्कुल अभिषेक, और अगर तुम इस पूरे इवेंट की क्रोनोलॉजी देखो ना, कैसे एक एक करके सारे इवेंट्स घटे एक के बाद एक, तो सबसे पहले Sandeep Maheshwari came across a person जो कि ibc था और dissatisfied था और कह रहा था कि मेरे साथ ये बुरा हुआ।
हम्म,
अब sandeep maheshwari के शो में vivek bindra आ चुके हैं, ठीक है, ये सबको पता है।
हम्म,
तो इनके इतने तो रिश्ते होंगे कि भाई उन्होंने अगर किसी गेस्ट को बुलाया है और आज कोई उस बंदे पर लांछन लगा रहा है तो एक कॉल करके उससे पूछें कि यार मेरे शो में ऐसा ऐसा बंदा आया है तो यार ये तू सही कर रहा है, ऐसा नहीं करना चाहिए तुझे, मतलब कुछ एक ड्यू डिलिजेंस उसमें यूज कर सकते थे, एक वन टू वन टॉक कर सकते थे।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म, हम्म, बिल्कुल।
और अगर उनको फिर भी डाउट होता कि हाँ ठीक है, अब बात करने के बाद भी I am not satisfied और मुझे ऐसा लग रहा है कि something fishy is going on, तो फिर वो उस पर एक पूरा शो कंडक्ट करते और फिर लोगों को बुलाते और जैसा हुआ वैसा करते वो।
हम्म, हम्म,
लेकिन एक वो इंसान जिसको आपने अपने शो में पहले बुलाया हुआ है एज गेस्ट, ठीक है, इनसाइड आउट आप उस पर पहले भी रिसर्च कर चुके हैं, आज उस बंदे के बारे में आप डियर विवेक, जो उन्होंने मेरे प्यारे विवेक करके जो पूरा एक उन्होंने पोस्ट किया, मैं समझता हूं वो पोस्ट अगर ना होता, ठीक है, तो भी कोई दिक्कत नहीं थी, तब तक भी मामला संभल जाता।
हम्म, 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 हम्म,
तुम बात को समझो, vivek bindra की टीम ने और vivek bindra ने उस सबसे पहले उस लोगो को देखा जो उनका थंबनेल था, ठीक है, थंबनेल पे उनका अपना रेड टाई वाला लोगो लगा हुआ है, ठीक है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म,
उन्होंने वो वीडियो स्टार्ट किया, वीडियो स्टार्ट किया तो सोनू, जिसको पूरी vivek bindra की टीम जो है वो पहचानती है, कह रही ये तो हमारा वो सोनू है, ibc है, और वो ibc है इस बात को कितने लोग और जानते हैं उनके पूरे पूल में, ठीक है।
हम्म, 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 बिल्कुल।
तो उनका जो अपना पहले पूल है, दुनिया तो भूल जाओ, उनकी जो पूरी टीम है उसमें तो बात ये फैल गई ना कि ये वीडियो जो है ये vivek bindra के बारे में है।
बिल्कुल।
तो अब ये देखो कि मैसेज क्या जाता है, गलत मैसेज गया, यही गया कि ये भाई स्कैमस्टर कौन है जी, ये vivek bindra है।
हम्म। हम्म
तो भाई हर आदमी जो है अगर उसे बिल्कुल आप बाउंसर दोगे, ऐसा सरप्राइज दोगे, तो वो एक बार तो आपको रीच आउट करने की कोशिश करेगा कि भाई ये तुमने कैसा वीडियो डाल दिया, क्या इसमें करना चाहते हो, या अगर ये तुम्हारा पक्ष है तो भाई मुझे भी एक चांस दो करने की।
हम्म। बिल्कुल। हम्म
तो vivek bindra ने वही किया, पर्सनली उनको अप्रोच किया पहले, ठीक है।
बिल्कुल। हम्म।
मेरे प्यारे विवेक जो उन्होंने लिखा उसमें ये माना है कि जितने भी आए फोन कॉल्स आए या लोग उनके घर पे आए, उनके स्टूडियो पे नहीं आए या पब्लिकली तमाशा उन्होंने नहीं किया, उनको पर्सनली प्राइवेटली कांटेक्ट करने की कोशिश की जिसमें उन्होंने कोई रिस्पॉन्स ही नहीं दिया।
हम्म।
तो आदमी क्या करेगा, हर वो एक तरीका अपनाएगा जिससे वो बात कर सकता है। उन्होंने फिर ईमेल किए होंगे, उन्होंने फोन किए होंगे, उन्होंने लोग भेजे कि किसी तरह बात तो हो जाए कि उसके दिमाग में, संदीप के दिमाग में है क्या, ये मैं जान लूं।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
ये विवेक ने, vivek bindra ने सोचा, ठीक है, वहां तक कोई गलती नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन वही बात जो तुमने बोली कि 100 नंबर डायल हो सकता था ना, उसमें 100 नंबर वो डायल कर सकते थे अगर उनको ये था कि हाँ ये 3 लोग 4 लोग आ गए हैं और इन्फ्रिंज कर रहे हैं और ये मेरी दहलीज पे आ गए हैं, मेरे दरवाजे पे आके मेरा दरवाजा खटखटा रहे हैं, मुझे डर लग रहा है ये कुछ कर नहीं बैठे या मुझे इनसे कोई डर है, तो आप 100 नंबर डायल करते।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन आपने सोशल मीडिया उसके लिए यूज किया, वहां पर एक क्वेश्चन मार्क जरूर लगता है। वहां पर आप पब्लिक आए, वो प्राइवेटली आपको अप्रोच कर रहे हैं और आप पब्लिक जा रहे हैं, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। नहीं, अगर तुम देखो, मैं एक पैरेलल ड्रॉ करता हूं यहां पर।
हम्म।
Not very long ago Carry Minati ने sandeep maheshwari के ऊपर एक रोस्ट बनाया, जिसपे एक हमने भी वीडियो बनाया, बाय the way उसका लिंक हम ऊपर दे देंगे, उसको भी हमने डिकोड किया है और वहां पर हमने sandeep maheshwari को सपोर्ट भी किया था because it was hurting someone's mental health and also the fact कि sandeep maheshwari इतने रिनाउंड और एस्टैब्लिश्ड मोटिवेशनल स्पीकर हैं, रिस्पेक्टेड हैं, तो उनके लिए इस तरह के शब्दों का चयन जो था वो गलत था, ये हमने भी सपोर्ट किया था।
हम्म।
लेकिन इंटरेस्टिंग इसमें यह है Hasan कि जब कैरी मिनाटी ने ऐसा वीडियो बनाया तो sandeep maheshwari ने तो डायरेक्टली सोशल मीडिया पे लिख दिया था।
हम्म।
तुम जरा बात को समझना, sandeep maheshwari चाहते तो कैरी मिनाटी को डायरेक्ट कॉल करके भी बात कर सकते थे, क्योंकि कैरी मिनाटी भी sandeep maheshwari के शो पे अभी कुछ ही टाइम पहले ही आया था।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन उन्होंने क्या करा, sandeep maheshwari ने सोशल मीडिया पे एक पोस्ट डाला और यह लिखा कि मैं डिसअपॉइंटेड हूं।
कुछ टाइम पहले ही, बिल्कुल। हम्म।
यहां पर अगर आप एप्पल टू एप्पल कंपेयर करें तो यह काम vivek bindra तब कर सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं करा। उन्होंने sandeep maheshwari को डायरेक्टली रीच किया और उनसे एक कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश करने की कोशिश की, कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश करने की कोशिश की, जिसको अलेजिडली कट ऑफ कर दिया गया, उन्होंने नंबर्स ब्लॉक कर दिए, आंसर नहीं करे उनके कॉल्स एंड सो ऑन।
पर्सनली रीच किया। हम्म, हम्म।
लेकिन आपको अगर जब बुरा लगा कैरी मिनाटी ने आपके ऊपर रोस्ट बनाया, तो आपने अपना प्रोटेस्ट जो है वो रजिस्टर किया, पब्लिकली किया, जिसके जवाब में कैरी मिनाटी ने उनको कॉल करके उसने लिखा था कि sandeep maheshwari से हमारी बात हो गई है एंड you know हमने वो पार्ट्स चॉप ऑफ कर दिए और वो मैटर सॉल्व हो गया।
हम्म। हम्म। चॉप ऑफ कर दिए। हम्म।
वो मैटर बिल्कुल वहीं के वहीं सॉल्व हो गया क्योंकि दोनों ने ऑफलाइन बात की और उसको सॉल्व कर लिया।
हम्म।
यहां पर ऐसा नहीं हुआ।
हम्म।
यहां पर जब ऑफलाइन बात करने की कोशिश की गई vivek bindra के द्वारा, तो इनके द्वारा सारी कम्युनिकेशंस को ही कट कर दिया गया। तो जब इनके ऊपर बात आती है और तीखे शब्दों का प्रयोग होता है तो तब इनको तो बड़ा बुरा लग जाता है, जो कि लाजमी भी है। लेकिन जब आप किसी को स्कैमस्टर बोल देते हैं तो क्या उसको बुरा लगने का हक नहीं है?
हम्म।
क्या उसकी गुडविल इंपैक्ट नहीं होती है? क्या वो उस रेप्यूट का आदमी नहीं था जिसके लिए आप इस तरीके के तीखे शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं?
बिल्कुल नहीं अभिषेक, और देखो तुम इसके बाद ही इसी सीक्वेंस में जो अगला वीडियो आता है sandeep maheshwari का, उसमें तो बाकायदा एक सभा लगी हुई है, ठीक है, एक दरबार लगा हुआ है जहां पे एज जज वो ये अनाउंस कर देते हैं कि vivek bindra is a scamster, कि उन्होंने scam किया है, कि bada business और IBC this is a scam, और वो पूरा रीड कर करके वो चीजों का बता रहे हैं कि कैसे कैसे ये नहीं होना चाहिए था।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म,
देखिए, इतने टॉल क्लेम्स करने से पहले कि ये scam है या ये धोखा है या ये क्राइम है, आपको ये समझना चाहिए कि आप कोर्ट नहीं है, आप जज नहीं है, आप कोई ना सुप्रीम कोर्ट का दर्जा है आपको मिला हुआ, ना आपको हाई कोर्ट का है। आप अगर लोगों की आवाज उठा रहे हैं तो बहुत अच्छा है, आप एक बहुत नोबल कॉज कर रहे हैं, लेकिन अच्छे काम करने का भी एक तरीका होता है। इस दुनिया में, इस देश में एक संविधान है, लॉ है, that should be upheld.
बिल्कुल।
तो आप जब तक उस, उसको अगर कोई चीज इलीगल हुई है और आप scam क्लेम कर रहे हैं तो उसे पहले आप प्रूव करिए ना।
हम्म,
एक कोर्ट में आप, आप, आप रिट दाखिल करिए, जितने भी लोग अग्रीव्ड हैं और जो असल में हैं वो अपने प्रूफ के साथ पहुंचे।
हम्म, हम्म,
आपको लग रहा है कि कोई इंसान गलत कर रहा है इस देशवासियों के साथ, तो बिल्कुल आप 100% उनका साथ दिए, अपने चैनल को मोनेटाइज करवाइए, उससे जो फीस हुई उससे आप सपोर्ट करिए ऐसे कॉज को, लेकिन आप जजमेंट पास मत करिए स्टार्टिंग में।
हम्म, हम्म,
ये मेरा कहना है।
हम्म,
मतलब पहले ही, सबसे पहले जो ये किया गया कि ये मतलब दूसरे वीडियो में इन्होंने बता दिया कि भाई this is a scam, और इस चीज को जो है वो एक दरकिनारे कर दिया गया, विच इज रॉन्ग।
हम्म, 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 हम्म,
ठीक है, आप ये कह सकते थे ये कुछ चीजें फिशी हैं और इसमें कुछ ये सवाल पूछे जाने चाहिए और अब हम इन सवालों को vivek bindra से पूछेंगे।
हम्म,
तो आप एक वेबिनार रख सकते थे, आप कोई आ, वीडियो कॉल लगा सकते थे जिसमें सामने vivek bindra होते, ठीक है, बेटर इन इसका तरीका हो सकता था।
हम्म, हम्म,
आज क्या हुआ, the entire case is in a court, ठीक है, जो कि शायद ऐसा हो सकता था कि अक्रॉस अ टेबल, एक टेबल पे बैठ के सारे जो स्टेक होल्डर्स थे, IBCs को बुलाया जाता एक बड़े कॉन्फ्रेंस हॉल में, vivek bindra भी उसमें होते, sandeep maheshwari होते, और उन सब के बीच में बैठ के एक कोई ना कोई सोल्यूशन इसका निकाला जा सकता था।
हम्म, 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 बिल्कुल।
लेकिन इस controversy ने ऐसा कर दिया कि एक आदमी तो हीरो है, दूसरा आदमी बिल्कुल विलन है, which I think is something that a motivator of thirteen years does not deserve.
hmm,
ठीक है, और अगर ऐसा कुछ कोई एक टैग लगना ही था तो वो फिर कोर्ट लगाता, वो इस कंट्री की जुडिशरी लगाती कि तुम सही हो या तुम गलत हो।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन आज जो जो केस चल रहा है उसका रिजल्ट कुछ भी हो, एक बंदे की गुडविल पर शायद जहां तक मैं समझता हूं असर तो हुआ है।
बिल्कुल। नहीं बिल्कुल, और सबसे बड़ी बात तो इसमें यह है कि आपका एक इन्फ्लुएंस है, इतनी बड़ी आपकी फॉलोइंग है, लगभग लगभग पौने तीन तीन करोड़ लोग आपको फॉलो करते हैं, आपको तो और भी रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए। sandeep maheshwari, मैं आपसे बात कर रहा हूं, यही चीज हमने आपका सपोर्ट करते हुए कैरी मिनाटी को कहा था अभी पिछले ही हफ्ते कि इतनी बड़ी जब फॉलोइंग होती है तो आपको रिस्पॉन्सिबल होना पड़ता है, आप क्या बोल रहे हैं, क्योंकि आपके कई सारे फैंस उसको ब्लाइंडली फॉलो करते हैं। अब जैसा तुमने कहा, इमेज टार्निश हो चुकी है, कई लोगों की नजरों में vivek bindra ऑलरेडी विलेन बन चुके हैं, उनका मीडिया ट्रायल हो रहा है एज वी स्पीक, कोर्ट ने अभी तक कोई भी फैसला नहीं दिया है, इंजंक्शन में है बात, लेकिन उनका मीडिया ट्रायल तो कंटिन्यूअसली चल रहा है। आप देखिए, there are thousands of videos जहां पर people are just going on hurling abuses to Vivek Bindra.
नहीं अभिषेक देखो, आ, मैं आज के इस इस वीडियो को एक अपॉर्चुनिटी मानता हूं उन लोगों से रिक्वेस्ट करने की जो फेमस पर्सनालिटीज हैं, जिनकी बात लोग मानते हैं, ठीक है, जिनका सोसाइटी में कोई भी दर्जा है।
हम्म हम्म
मेरी ये रिक्वेस्ट है कि कुछ भी पॉइंट बनाने से पहले, किसी भी निष्कर्ष पे पहुंचने से पहले आप ये समझिए कि ये अब केस जो है वो कोर्ट जा चुका है, आप जज पे छोड़िए और इंडिया के जुडिशरी सिस्टम पे यकीन करिए कि जो भी सही होगा वो सामने आ जाएगा, जो भी गलत होगा वो सामने आ जाएगा। लेकिन मुझे हैरानी इस बात की हो रही है कि कुछ ऐसे लोग, रेप्यूटेड लोग, जैसे maheshwar peri, तुम जानते हो, आईआईपीएम अरिंदम चौधरी, वो पूरा ही उन्होंने एम्पायर एक तरह से ध्वस्त कर दिया था।
हम्म हम्म
तो I think he is a very responsible man.
बिल्कुल।
लेकिन एक शो में बैठे हुए वो ये कहते हैं कि vivek bindra पापी है, ठीक है, और वो पाप के जो वो हैं पता नहीं क्या क्या वो यहीं भोगने हैं एंड स्टफ लाइक that, जो कि डिसअपॉइंटिंग है।
हम्म
ठीक है, आपने जरूर कोई इन्वेस्टिगेशन की होगी, कुछ फैक्ट्स निकाले होंगे, ऑल्दो उन्होंने कुछ उनकी बैलेंस शीट भी शेयर की है publicly, which I don't think is ethical कि आप किसी की भी बैलेंस शीट निकाल के और फिर उसके स्नैपशॉट्स और स्क्रीनशॉट्स डाल रहे हैं।
हम्म हम्म
वो आपको काम करना है, वो आप कोर्ट में जाइए और एक जज के सामने आप बताइए कि भाई ये मेरी प्ली है, मेरे हिसाब से ये आदमी जो है उसने ये क्राइम किया है। लेकिन आपने जहां पर एक तरह से एक सोशली और एक मीडिया ट्रायल आपने एक बना लिया और एक आदमी को पापी बोल दिया, which is a very very heavy word, ठीक है, तो उसके करियर पे क्या असर पड़ेगा आगे, उसकी लाइफ पे क्या असर पड़ेगा, ये क्या आप नहीं सोचते हैं?
hmm या
तो we should refrain from you know using all such strong words, और ये हमें एक लाइन बनानी चाहिए कि ठीक है, अगर आदमी का ट्रायल हो चुका है, अगर कोर्ट ने उसे बता दिया है कि वो फ्रॉड है या वो क्रिमिनल है, तो एक अलग आप शैली यूज कर सकते हैं फिर भी, लेकिन अभी तो कोर्ट में जस्ट ये मामला गया है और उससे पहले आप उसको पापी कह रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। नहीं, और वो भी देखो, अगर तुम देखो इस पूरे वीडियो को, लल्लन टॉप पर वो आकर maheshwar peri ऐसी बातें करते हुए दिख रहे हैं। पहली बात तो वो नेशनल टेलीविजन है, आप नेशनल टेलीविजन पे जाके ऐसी एक तरह से अभद्र भाषा में कहूंगा, असभ्य भाषा का प्रयोग कर रहे हैं इस ऐसे इंसान के लिए जिसके ऊपर अभी सिर्फ एक्यूजेशन है, एलिगेशंस हैं, वो प्रूव नहीं हुए हैं, पहली बात।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात है, आप एक्टिविस्ट हैं और बहुत ही रेप्यूटेड हैं, आपने पहले बहुत बड़े बड़े फियास्कोस को विसल ब्लो किया और उसके पीछे पूरा आ, उसको पूरा जस्टिस तक ड्राइव किया आपने, that is fine.
हम्म। Hmm.
Activism भी लॉ के अधीन रह के ही किया जाता है। तो इस तरह की एक्सप्लेटिव्स में बात करना, पापी हैं और इनके साथ तो बहुत बुरा होना चाहिए और ये सब, इस तरह की चीजें जब तक कोई एक ऑफेंस प्रूव नहीं हुआ है तब तक करना एक इतने बड़े इंसान को, एक ऐसे रेप्यूट के आदमी को बीफिट नहीं करता, मेरा ये मानना है।
हम्म। नहीं बिल्कुल अभिषेक, और देखो तुम आ, ये जो controversy है पूरी, ये अब बहुत स्ट्रेच हो गई है, ठीक है।
हम्म।
और इसके बीच में अगर आप देखें तो कभी नाम लिया जा रहा है sandeep maheshwari का, कभी नाम लिया जा रहा है vivek bindra का कि वो सेंटर हैं, कभी वो सेंटर हैं। इसके सेंटर में है ऑडियंस, इसके सेंटर में है लोग, इसके सेंटर में ये दो पर्सनालिटीज हैं ही नहीं, ठीक है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
अच्छा किसके साथ हुआ, बुरा किसके साथ हुआ, उसके बारे में controversy है। तो मैं ये चाहता हूं कि आज हमारी ऑडियंस पिछले 10 सालों में, 11-12 सालों में ये दो पर्सनालिटीज यूट्यूब पे रही हैं, इस पूरे मोटिवेशनल स्पेस में रही हैं, sandeep maheshwari और vivek bindra।
बिल्कुल।
इन्होंने बहुत सी जिंदगियों को छुआ है और पॉजिटिवली छुआ है। मैं ये चाहता हूं आज आप हमारे कमेंट बॉक्स में ये बताइए आपका क्या एक्सपीरियंस रहा, कैसे जिंदगी के किस मोड़ पर आप इन दोनों लोगों से जुड़े या किसी एक से जुड़े, और कैसे इन लोगों ने आपकी लाइफ को पॉजिटिवली इंस्पायर किया एज motivational speakers.
हाँ बिल्कुल, और मैं मानता हूं कि सबसे ज्यादा इंपैक्ट हुए हैं जो IBCs हैं इस पूरे प्रकरण में। अब देखो IBCs दो टाइप के हैं, या तो वो हैं जो अच्छा काम कर रहे हैं और सेटिस्फाइड हैं अपने प्रोफाइल से, या फिर वो हैं जो सेटिस्फाइड नहीं हैं। अब vivek bindra ने कुछ ईमेल्स ऑलरेडी दे दिए हैं और ऐसा अश्योर किया है कि वो इन सभी ग्रीवेंसेस को सॉल्व करेंगे, पर्सनली इसमें देखेंगे और सॉल्व करेंगे। लेकिन उसके बावजूद भी अगर आपको लगता है कि आपके ग्रीवेंसेस सॉल्व नहीं हो रहे हैं या सुने नहीं जा रहे हैं उन ईमेल्स पे भी, तो sandeep maheshwari एक और लीगल चैनल उन्होंने ओपन किया है ऐसे ही IBCs के लिए, उन तक आप जा सकते हैं। और अगर वहां पर भी आपको कुछ नहीं मिल रहा है तो आप हमारे ईमेल पे bloom and evolve one at Gmail dot com पर आप हमको ईमेल कीजिए अपनी डिटेल्स के साथ, और हम कोशिश करेंगे आपकी वो सारी ग्रीवेंसेस को चैनलाइज करने के लिए सही जगह पर, ताकि वो सुनी जा सकें। और इसके अलावा आप अगर एक ibc हैं तो हमें कमेंट्स में जरूर बताइए कि क्या आपके कुछ पॉजिटिव एक्सपीरियंसेस भी हैं। अगर आप चाहें तो हमारे ईमेल पे भी हमको ईमेल कीजिए और हम कोशिश करेंगे अगर इस श्रृंखला में आगे हम कोई और वीडियो बनाते हैं तो उसको जरूर इंक्लूड करें।
अदरवाइज कमेंट्स में बताइए कि क्या IBCs के पॉजिटिव एक्सपीरियंसेस हैं। Hasan, इतनी कीचड़ उछल चुकी है इस पूरे ibc बिजनेस पर कि अब सबको बस यही लग रहा है कि ibc होने का मतलब ही scam है, जो मेरे ख्याल से ट्रू नहीं है।
हम्म।
तो अगर आप एक ibc हैं, सेटिस्फाइड हैं, you've made money out of it, you've put food on your table, आप अपनी फैमिली उससे पाल रहे हैं, तो वो सारे एक्सपीरियंसेस हमसे शेयर कीजिए ताकि हम उसको हाईलाइट करके लोगों को बता सकें कि इसके कुछ पॉजिटिव एस्पेक्ट्स भी हैं। वैसे जहां तक मेरा मानना है, vivek bindra ने अगर इतना टॉल क्लेम किया है एक पब्लिक फोरम पर आकर, उन्होंने ईमेल्स दिए हैं, तो मैं मानता हूं Hasan वो शायद इस बारे में सीरियस होंगे और इसको सॉल्व करने के लिए उन्होंने ऑलरेडी अपनी टीम्स लगा रखी होंगी। तो vivek bindra के ऊपर भी अब रिस्पॉन्सिबिलिटी है इन सारे इश्यूज को रिजॉल्व करने की। I hope कि वो इन सारे ईमेल्स को पर्सनली देख रहे होंगे या एक टीम उन्होंने रखी होगी और इनके रेजोल्यूशन एक फास्ट ट्रैक बेसिस पे वो करेंगे। vivek bindra कोई नया नाम नहीं है। आपने पिछले 10-12 सालों में इतना बड़ा नाम बनाया है, इतना बड़ा बिजनेस बनाया है और वाकई अपने कंटेंट के थ्रू कई सारी वैल्यू प्रोवाइड करी है। आपके फ्री कंटेंट में भी बहुत वैल्यू है, लेकिन आपको बस चाहिए तो इतना कि अपने कोर्सेज का जो नॉमेनक्लेचर है, जो नाम आप देते हैं उनको, वो कहीं भी मिसरिप्रेजेंट ना करें आपके कोर्सेज को। चाहे वो 10 day mba हो, चाहे वो बिलियनियर्स ब्लूप्रिंट हो, आपको कहीं ना कहीं इनको मार्केट सही करना पड़ेगा। लेकिन अदरवाइज कंटेंट अच्छा है और मैं मानता हूं Hasan, इंडिया में बहुत कम ऐसे कंटेंट क्रिएटर्स हैं जो उस लेवल का कंटेंट प्रोवाइड करते हैं जो vivek bindra कई सालों से करते आ रहे हैं। इनफैक्ट कई मायनों में वो पायनियर हैं उस तरीके की केस स्टडीज और लर्निंग देने के लोगों को। तो उसको आप अपहोल्ड करते हुए प्लीज इन इश्यूज को रिजॉल्व कीजिए। जनता थक चुकी है, back and forth allegations, arguments हमने पहले भी कहा है, हम फिर कह रहे हैं, इसको आप सॉल्व करिए। And we hope that this controversy will end soon.
एक चाइनीज फिलॉसफी होती है यिन यांग की, जो कहती है कि हर अच्छाई में कुछ ना कुछ बुराई होती है और हर बुराई में कुछ ना कुछ अच्छाई होती है। अगर इस पूरे आप एपिसोड को देखिए, पूरी ये जो लड़ाई, पूरा जो ये कुरुक्षेत्र सजा, उसमें sandeep maheshwari जी की तरफ से भी कुछ थोड़ी बहुत खामियां, कुछ थोड़ी बहुत परेशानियां, कुछ थोड़ी बहुत कमियां रह गईं और vivek bindra जी की तरफ से भी कुछ ना कुछ गलतियां हुई। लेकिन आज इसके बीच में पिस रहे हैं वो लोग जिन्होंने इस कोर्स को खरीदा, वो लोग जो इसके स्टेक होल्डर्स हैं। और इन दोनों से मैं कहना चाहूंगा कि इस लड़ाई को पर्सनली मत देखिए, बस जिन लोगों का लॉस हुआ है और जो इसमें स्टेक होल्डर्स हैं उनको उनका एक ड्यू वापस मिल जाए और ये जल्दी से जल्दी इस पूरी यूट्यूब की स्पेस में इस लड़ाई को ख़त्म किया जाए, इस एनवायरनमेंट को फिर वापस अच्छा, हेल्दी और मोटिवेटिंग बनाया जाए। तो इसी नोट पे आज का एपिसोड यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड पे ऑन द 2.0 Podcast.